नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग यूपीपीएससी यानी कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित राजकीय इंटर कॉलेज GIC प्रवक्ता के लिए भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का सेकेंड पार्ट देखेंगे। ये आपके जीएस पेपर के लिए जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ से 3 से 4 क्वेश्चन जो है देखने को मिलेंगे। तो आपको पता होगा कि GIC में टोटल 120 प्रश्न पूछा जाएगा, जिसमें 40 क्वेश्चन जीएस से पूछा जाएगा और 80 क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट यानी कि ऑप्शनल सब्जेक्ट जो होगा आपका वहाँ से पूछा जाएगा। तो टोटल 120 क्वेश्चन है, इसमें 1/3 निगेटिव मार्किंग भी है। तो इसका एग्जाम डेट आपको पता ही होगा, 19 सितंबर 2021 को GIC प्रवक्ता का परीक्षा है। और जो लोग आश्रम पद्धति का फॉर्म फिलअप किए होंगे उनका एग्जाम है 26 सितंबर 2021। तो इन दोनों परीक्षाओं के लिए जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है जीएस वाले पार्ट में। तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। पार्ट 1 इसका हमारे चैनल पे अपलोड है, जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से देख सकते हैं। तो आइए जो है शुरू करते हैं। दोस्तों यदि आप UPPSC और UPSSSC exam के प्रिपरेशन कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी लर्निंग प्लेटफॉर्म से जुड़ के आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं और आप एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। इसके लिए आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना होगा प्ले स्टोर से जाके। उसके बाद आप अपने मोबाइल नंबर से लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आपको गोल सेलेक्ट करना है। गोल यानी कि आप UPPSC की तैयारी करना चाहते हैं तो आप UPPSC और UPSSSC select करेंगे। फिर जो है आपको उसी से रिलेटेड वीडियो आपको देखने को मिलेगा। तो आप जो है सब्सक्रिप्शन लेके देख सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लेते समय हमारा रेफरल कोड examlearner जरूर यूज़ कीजिएगा, जिससे आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। अनअकैडमी ज्वाइन करने के एडवांटेज आप देख सकते हैं यहाँ पे। फिर आपका UPPSC और UPSSSC का मेगा subscription ऑफर चल रहा है। यदि 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 2 मंथ का फ्री जो है सब्सक्रिप्शन मिलेगा। 24 मंथ का लेते हैं तो 3 मंथ का आपको फ्री सब्सक्रिप्शन मिलेगा। और प्राइस हाइक होने वाला है बहुत जल्द, तो आप जो है जल्द से जल्द ज्वाइन कर सकते हैं। आपकी करेंट रेट में अभी आपको जो है सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। उसके बाद फतेह UPPSC scholarship test जो है कराया जा रहा है अनअकैडमी पे, आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद शिखर UPSSSC पेट एग्जाम के लिए जो है फ्री टेस्ट सीरीज अनअकैडमी पे कराया जा रहा है, इसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। और ROR के लिए जो है फ्री टेस्ट सीरीज कराया जा रहा है अनअकैडमी पे, ये भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। 7 अगस्त को, 14 अगस्त, 21 अगस्त और 28 अगस्त को ये जो है टेस्ट कराया जाएगा। तो क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश मिशन योजना ने पाकिस्तान की मांग को अमान्य कर दिया था? चार विकल्प है यहाँ पे। इसका सही आंसर हो जाएगा option C, cabinet mission. Cabinet mission 24 March 1946, 24 March 1946 को दिल्ली आया। इसके अध्यक्ष भारत मंत्री लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे और अन्य दो सदस्य थे जिनमें स्टेफर्ड क्रिप्स थे और AV Alexander थे।
16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन ने अपने प्रस्तावों की घोषणा की, जिसमें शामिल प्रस्ताव थे कि भारत की एकता बनाई रखी जाए, मुस्लिम लीग की पाकिस्तान की मांग ठुकरा दी जाए और भारत एक संघ होगा जिसमें ब्रिटिश प्रांत और देसी रियासत शामिल होंगी और संविधान सभा का गठन प्रांतीय विधानसभाओं तथा देसी रियासतों के प्रतिनिधियों के द्वारा किया जाएगा। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और सन याद रखिएगा, कैबिनेट मिशन दिल्ली कब आया था? तो 24 मार्च 1946 के उस यह दिल्ली आया। और इसमें पूछा जाता है कुल कितने सदस्य थे? 3 सदस्य थे, जो कि स्टेफर्ड क्रिप्स थे, AB Alexander थे और लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वह कौन सा भारतीय नेता था जिसने बनारस के राजा शिवप्रसाद के साथ 1885 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संगठन का विरोध किया? तो वह थे सैयद अहमद खान। सी विकल्प सही हो जाएगा। 1893 ईस्वी में सर सैयद अहमद खान ने कांग्रेस के विरोध में एंग्लो मुस्लिम डिफेंस एसोसिएशन की स्थापना की थी और बनारस के राजा के साथ मिलकर यूनाइटेड इंडियन पेट्रियाटिक एसोसिएशन की स्थापना कब की गई थी? तो 1888 ईस्वी में इन्होंने की थी। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। एक तरफ दिया गया धर्म सुधार आंदोलन और दूसरी तरफ है संस्थापक। तो आपको मिलान करना है और कोड के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन यहाँ सही होगा। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले है आर्य समाज। तो आर्य समाज के संस्थापक थे स्वामी दयानंद सरस्वती, तो ए का हो जाएगा यहाँ पे बी। फिर है ब्रह्म समाज, इसके संस्थापक राजा राममोहन राय थे, तो बी का हो जाएगा ए। उसके बाद है वेद समाज। वेद समाज के संस्थापक केशव चंद्र सेन और श्री धरालू नायडू थे, तो यहाँ पे सी तीसरे का हो जाएगा डी। और लास्ट में बचा आपका प्रार्थना समाज, तो इसके संस्थापक आत्माराम पांडुरंग थे, तो चौथे का हो जाएगा सी, यानी कि BADC। तो BADC आप देख सकते हैं यहाँ पे कि बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसका मिलान सही किया गया है? चार ऑप्शन है, तो यहाँ पे डी विकल्प सही होगा। पंडित मदन मोहन मालवीय के द्वारा बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। और यहाँ पे पहला जो दिया गया सर सैयद मुर्तज़ा खान अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना, तो गलत है आपका। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना सर सैयद अहमद खान ने 1920 में किया था और इससे पहले यह मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज के नाम से 1875 में स्थापित किया गया था। और यह जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय की स्थापना 1969 में संसद के एक अधिनियम के द्वारा हुई थी और इसकी स्थापना तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के द्वारा किया गया था, ना कि पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना आपको पता ही है मदन मोहन मालवीय के द्वारा किया गया था। तो डी ऑप्शन केवल आपका यहाँ पे सही सुमेलित है, बाकी गलत है। अगला क्वेश्चन है, किस कांग्रेस सत्र में कार्यकारी कमेटी को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का अधिकार दिया गया था?
तो यह लाहौर अधिवेशन में दिया गया, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। वर्ष 1929 में लाहौर कांग्रेस अधिवेशन में जो है कांग्रेस कार्यकारिणी को सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का अधिकार दिया गया और फरवरी 1930 में साबरमती आश्रम में हुई कांग्रेस कार्यकारिणी की दूसरी बैठक में महात्मा गांधी को इस आंदोलन का नेतृत्व सौंपा गया था। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन पूछा जाता है कि कब शुरू हुआ, 1930 में यह शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन है, दांडी यात्रा के साथ निम्नलिखित में से क्या प्रारंभ हुआ? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन। ये महात्मा गांधी के द्वारा 12 मार्च 1930 को जो है अपना प्रसिद्ध दांडी मार्च शुरू किया गया था। उन्होंने साबरमती आश्रम से चुने हुए साथियों के साथ सत्याग्रह के लिए कूच किया और 24 दिनों की लंबी यात्रा के बाद उन्होंने 6 अप्रैल 1930 को दांडी में सांकेतिक रूप से नमक कानून भंग किया और इस प्रकार जो है नमक कानून तोड़कर उन्होंने औपचारिक रूप से सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुभारंभ किया था। पूछा जाता है इसमें कितने गांधी जी के साथ अनुयायी भाग लिए थे, तो 72, ये क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने गांधी जी के नमक आंदोलन में भाग लिया था? तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा डी ऑप्शन, उपयुक्त में से सभी, सरोजिनी नायडू, राजकुमारी अमृत कौर, कमला देवी चट्टोपाध्याय। तो इन सभी लोगों ने जो है नमक आंदोलन में गांधी जी के साथ इन्होंने भाग लिया था। अगला जो क्वेश्चन है, आचार्य विनोबा भावे किस आंदोलन में भाग लेने के लिए प्रथम बार गिरफ्तार हुए थे? तो ये हुए थे सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान। आचार्य विनोबा भावे गांधी जी के निकट सहयोगियों में से एक थे और गांधी जी द्वारा संचालित विभिन्न आंदोलनों में उन्होंने भाग लिया था और 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लेने के दौरान इन्हें पहली बार गिरफ्तार किया गया था। अगला जो क्वेश्चन है, गांधी जी ने जिस विदेशी पत्रकार को दांडी मार्च के समय अपने साबरमती आश्रम में ठहराया उसका नाम क्या था? तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही होगा, वेब मिलर। वेब मिलर एक अमेरिकी पत्रकार था जिसे गांधी जी ने दांडी मार्च के समय अपनी साबरमती आश्रम में ठहराया था और धरसना की विभत्स पुलिस जातियों का उल्लेख करते हुए इसने वेब मिलर ने लिखा है कि संवाददाता के रूप में मैंने पिछले 18 वर्ष में असंख्य नागरिक विद्रोह देखे हैं, दंगे, गली कूचों में मारकाट एवं विद्रोह देखे, लेकिन धरसना जैसा भयानक दृश्य मैंने अपने जीवन में कभी नहीं देखा। तो ये वेब मिलर ने ही लिखा था। अगला क्वेश्चन है, वह प्रांत जहां 1937 के आम चुनाव के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपनी सरकार नहीं बनाई।
तो वह था बंगाल। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। 1937 के दौरान 6 प्रांतों में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने मंत्रिमंडल गठित किए, जिनमें मद्रास था, बम्बई था, मध्य प्रांत था, उड़ीसा, बिहार और संयुक्त प्रांत था। बाद में पश्चिमोत्तर प्रांत और असम में भी कांग्रेस ने दो जो अन्य सहयोगियों के साथ मिलकर गठबंधन कर जो है मंत्रिमंडल बनाए थे। तो यहाँ पे पूछा गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपनी सरकार नहीं बनाई थी कहाँ पर? तो बंगाल में। अगला क्वेश्चन है, 1935 के अधिनियम के उपरांत 1937 में हुए चुनावों में गठित कांग्रेस मंत्रिमंडलों का कार्यकाल था, तो ये 28 माह का था। डी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस दूसरी बार अध्यक्ष चुने गए थे? तो यह था त्रिपुरी अधिवेशन। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा आपका। 1938 के कांग्रेस के हरिपुरा, जो कि गुजरात में है, अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के पहली बार ये अध्यक्ष निर्विरोध जो है बने थे और दूसरी बार 1939 के त्रिपुरी अधिवेशन में वह गांधी जी द्वारा समर्थित पट्टाभि सीतारमैया को पराजित कर कांग्रेस की दूसरी बार अध्यक्ष बने, परंतु कार्यकारिणी के गठन के प्रश्न पर गांधी जी से मतभेद के कारण उन्होंने त्यागपत्र दे दिया था, जिसके बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। तो यहाँ पे सी विकल्प सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन पार्टियों ने भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन नहीं किया था? तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी ने, यानी कि हिंदू महासभा ने भी, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया यानी कि सीपीआई ने भी और यूनियनिस्ट पार्टी ऑफ पंजाब, इन सभी ने। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने 1942 में भारत छोड़ो प्रस्ताव का समर्थन किया था? तो यह थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। सी विकल्प से हो जाएगा। 8 अगस्त 1942 को, 8 अगस्त 1942 को अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बैठक में पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव पेश किया गया था, जिसका सरदार वल्लभ भाई पटेल ने समर्थन किया था। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो प्रस्ताव का आलेख यानी कि प्रारूप बनाया था किसने? तो इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन बी, महात्मा गांधी ने। भारत छोड़ो प्रस्ताव का जो है ड्राफ्ट स्वयं महात्मा गांधी ने जो है नेहरू और अबुल कलाम आज़ाद के सहयोग से जो है बनाए थे। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, भारत छोड़ो का नारा किसने दिया था? तो ये दिए थे यूसुफ मेहर अली ने। भारत छोड़ो और करो या मरो का नारा यूसुफ मेहर अली ने दिया था, जबकि करो या मरो का नारा पूछा जाता है तो एक भारत छोड़ो आंदोलन के समय ही गांधी जी के द्वारा दिया गया था। तो यहाँ पे जो है आपका सी विकल्प सही होगा, भारत छोड़ो का नारा किसने दिया? यूसुफ मेहर अली ने। अगला जो क्वेश्चन है, जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव पारित किया तो कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे उस समय?
वह थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। बी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला जो क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के समय निम्नांकित में से किसने कांग्रेस रेडियो का प्रसारण किया? तो वह थी उषा मेहता। सी विकल्प सही हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बम्बई के विभिन्न भागों से कांग्रेस का गुप्त रेडियो प्रसारित किया जाता था, जिसे मद्रास तक सुना जा सकता था। राम मनोहर लोहिया नियमित रूप से इस रेडियो पर प्रसारण करते थे। उषा मेहता कांग्रेस के भूमिगत रेडियो का संचालन करने वाले छोटे से दल की एक महत्वपूर्ण सदस्य थी हैं। और अगला प्रश्न है अब, आज़ाद हिंद फौज का प्रथम सेनापति कौन था? तो वह थे Mohan Singh, captain Mohan Singh. A option सही हो जाएगा। आज़ाद हिंद फौज की पहली डिवीज़न का औपचारिक गठन जो हुआ वह 1 सितंबर 1942 को हुआ और कैप्टन मोहन सिंह इसके प्रथम सेनापति थे। अगला प्रश्न है अब, आज़ाद हिंद सरकार के निर्माण की घोषणा की गई थी कब? तो ये किया गया था 21 अक्टूबर 1943 को। सी विकल्प सही हो जाएगा। 4 जुलाई 1943 को रास बिहारी बोस ने आज़ाद हिंद फौज की कमान सुभाष चंद्र बोस को सौंप दी और 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार यानी कि आज़ाद हिंद सरकार का गठन किया। तो सन याद रखिएगा, पूछा जाता है। अगला जो क्वेश्चन है, इनमें से किसने रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट का स्थापना की? इसका सही विकल्प हो जाएगा ऑप्शन डी, सुभाष चंद्र बोस। रानी लक्ष्मीबाई के नाम पर रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट की स्थापना वर्ष 1943 में सुभाष चंद्र बोस ने किया था। और लक्ष्मी सहगल आज़ाद हिंद फौज की महिला ब्रिगेड रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट की कमांडर थीं। आज़ाद हिंद फौज के अन्य ब्रिगेड थे सुभाष ब्रिगेड, नेहरू ब्रिगेड और गांधी ब्रिगेड। अगला जो क्वेश्चन है, भारत सरकार अधिनियम 1935 निम्नलिखित में से किसकी रिपोर्ट पर आधारित था? तो यह था साइमन कमीशन की रिपोर्ट पर आधारित। डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। भारत सरकार अधिनियम 1919 में यह प्रावधान था कि राजनैतिक परिस्थिति का प्रत्येक 10 वर्ष के पश्चात पुनरावलोकन किया जाए और वर्ष 1927 से ही यह प्रक्रिया प्रारंभ कर दी गई और साइमन आयोग नियुक्त किया गया। साइमन आयोग 1927 में नियुक्त हुआ था, लेकिन भारत में आया मार्च 1928 में। तो सर्वदलीय कॉन्फ्रेंस ने नेहरू रिपोर्ट प्रस्तुत की और साइमन आयोग रिपोर्ट एवं गोलमेज सम्मेलनों और अंग्रेजी सरकार द्वारा प्रस्तुत श्वेत पत्र ये सभी 1935 के भारत सरकार अधिनियम के आधार बने थे। तो डी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। कुल 3 गोलमेज सम्मेलन हुए थे, आपको पता ही होगा। एक 1930 में पहला हुआ, 1931 में दूसरा जिसमें महात्मा गांधी जी ने भाग लिया था, और तीसरा 1932 में। और पूछा जाता है कि कौन ऐसे व्यक्ति थे जो तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे, तो वह थे BR Ambedkar.
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने 1935 के अधिनियम के बारे में कहा था एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है? तो ये कहा गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। ए विकल्प सही हो जाएगा। 1935 के अधिनियम के बारे में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं, और वे वर्ष 1947 से 1964 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे। वे पंचशील के प्रणेता थे और गुटनिरपेक्षता में विश्वास रखने वाले नेता थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगला जो क्वेश्चन है, भारत सरकार अधिनियम 1935 में अंतर्विष्ट अनुदेश प्रपत्र यानी कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को वर्ष 1950 में भारत के संविधान में किस रूप में समाविष्ट किया गया? तो किया गया था राज्य के नीति निदेशक तत्व में। बी विकल्प सही हो जाएगा। और राज्य के नीति निदेशक तत्व देखा जाए तो आर्टिकल 36 से 51 तक है। और भारत सरकार अधिनियम 1935 में अंतर्विष्ट अनुदेश प्रपत्र यानी कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को वर्ष 1950 में भारत के संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व के रूप में समाविष्ट किया गया है और आलोचकों ने इसे केवल पवित्र लोकोक्तियाँ कहा है। अगला जो क्वेश्चन है, यह किसने कहा मुझे इस आरोप के संबंध में कोई क्षमा नहीं मांगनी है कि संविधान के प्रारूप में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के एक बड़े भाग को पुनः उत्पादित कर दिया गया है? तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। 29 अगस्त 1947 को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के सभापतित्व में प्रारूप समिति नियुक्त की गई थी और प्रारूप समिति के अध्यक्ष भी थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो प्रारूप समिति द्वारा तैयार किया गया भारत के संविधान का प्रारूप 21 फरवरी 1948 को संविधान सभा के जो है अध्यक्ष को पेश किया गया और 4 नवंबर 1948 को संविधान सभा में संविधान के प्रारूप को विचार के लिए पेश करते समय डॉक्टर अंबेडकर ने प्रारूप की कुछ आम आलोचनाओं का उत्तर देते हुए कहा कि संविधान के प्रारूप में भारत शासन अधिनियम 1935 के अधिकांश प्रावधान को ज्यों का त्यों शामिल कर लिया गया है। मैं उसके बारे में कोई क्षमा याचना नहीं करता, किसी से उधार लेने में कोई शर्म की बात नहीं है, इसमें कोई चोरी नहीं है और संविधान के मूल विचारों के बारे में किसी का कोई पेटेंट अधिकार नहीं है। तो आपको पता होगा संविधान के जो विभिन्न स्रोत हैं, जैसे कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व तो आयरलैंड से लिए गए हैं और उसके बाद आपका एकल नागरिकता ब्रिटेन से लिया गया है, मौलिक अधिकार संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है और मौलिक कर्तव्य ये सोवियत संघ यानी कि रूस के संविधान से लिया गया था। तो ये सभी जो है काफ़ी महत्वपूर्ण था।
अगला जो क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला महासचिव कौन थे? तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ए.ओ. ह्यूम। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में बम्बई में किया गया था। इसके पहले अध्यक्ष WC Banerjee यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी और पहले महासचिव ए.ओ. ह्यूम थे। ए.ओ. ह्यूम एक अंग्रेज अधिकारी थे जिन्होंने कांग्रेस की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने महात्मा गांधी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहा था? तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हुआ, लॉर्ड माउंटबेटन ने। लॉर्ड माउंटबेटन ने महात्मा गांधी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहा, और जबकि रविन्द्रनाथ टैगोर ने महात्मा सुभाष चंद्र बोस ने राष्ट्रपिता कहा था और सुभाष चंद्र बोस को रविन्द्रनाथ टैगोर ने देश नायक कहा था। सरोजिनी नायडू को महात्मा गांधी ने नाइटिंगेल ऑफ इंडिया क्या कहते हैं? नाइटिंगेल ऑफ इंडिया कहते थे गांधी जी। अगला जो क्वेश्चन है आपका, भारत एक मात्र यहूदी वायसराय, भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय कौन था? तो वह थे लॉर्ड रीडिंग। बी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ पे। लॉर्ड रीडिंग ये 1921 से लेकर के 1926 तक भारत का एकमात्र जो है यहूदी वायसराय थे। इसी के समय चौरी चौरा कांड के बाद असहयोग आंदोलन वापस लिया गया था और लॉर्ड इरविन जो कि 1926 से 1931 ईस्वी तक भारत के वायसराय थे, जिसके समय में 3 फरवरी 1928 को साइमन कमीशन भारत आया था। तो यहाँ पे आपको पता होगा चौरी चौरा कांड कब हुआ था, तो 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड हुआ था। अगला जो क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में महात्मा गांधी के विषय में क्या सत्य नहीं है? तो यहाँ पे बी ऑप्शन देख सकते हैं कि गांधी जी भगवत गीता को पिता मानते थे, ये आपका सही नहीं है। महात्मा गांधी भगवत गीता को अपनी पिता नहीं, क्या मानते थे? माता मानते थे। इन्होंने सर्वोदय की अवधारणा दी और ये कुटीर उद्योगों के समर्थक थे तथा टॉलस्टॉय के विचारों से प्रभावित थे। तो क्वेश्चन भी पूछा जाता है, गांधी जी किन के विचारों से जो है प्रभावित थे? तो टॉलस्टॉय के विचारों से प्रभावित थे। और बाकी सभी यहाँ सही है कि महात्मा गांधी ने सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग दक्षिण अफ्रीका में किया था और भारत में चंपारण सत्याग्रह से इन्होंने शुरू किया था 1917 में। और गांधी जी दार्शनिक अराजकतावादी थे, बिल्कुल सही है। गांधी जी ने राष्ट्रीय स्तर पर सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग रॉलेट एक्ट के दौरान किया था। रॉलेट एक्ट कब हुआ? तो 1919 में, और ये राष्ट्रीय स्तर पर पूछा गया, इसलिए आपका यहाँ पे रॉलेट एक्ट के दौरान होगा 1919 में। अगला जो क्वेश्चन है, शक्ति के विरुद्ध अधिकार की इस लड़ाई में मैं विश्व की सहानुभूति चाहता हूँ, गांधी जी ने उपर्युक्त कथन किस आंदोलन के दौरान कहा था? तो इन्होंने कहा था दांडी मार्च के दौरान। डी विकल्प सही हो जाएगा।
दांडी मार्च के समय जो है ये कथन गांधी जी के द्वारा कहा गया और गांधी जी ने आंदोलनों में चंपारण आंदोलन जो कि 1917 में हुआ, उसके बाद अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन ये 1918 में हुआ था, असहयोग आंदोलन की शुरुआत 1920 में हुई थी और जो है भारत छोड़ो आंदोलन ये आपका 1942 में, उसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन ये 1930 में हुआ। तो ये सभी जो है काफ़ी महत्वपूर्ण थे। अगला क्वेश्चन है, अब निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य सही है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं और भी ऑप्शन है। तो पूछा गया इसमें से कौन सा सत्य है यानी कि सही है। तो ये ऑप्शन आप देख सकते हैं कि उधम सिंह द्वारा लंदन में माइकल ओ डायर की हत्या 1940 में की गई थी, तो ये बिल्कुल सही है। उधम सिंह ने 1940 में माइकल ओ डायर की हत्या लंदन में की थी। और गांधी जी ने सत्याग्रह आश्रम की स्थापना 1918 ईस्वी में किया था, गलत है आपका। किस सन में किए थे? तो 1915 ईस्वी में किए थे। यहाँ पे ए ऑप्शन सही होगा, ध्यान रखिएगा। और सी ऑप्शन दिया गया कि मैं देश की बालू से ही कांग्रेस से बड़ा आंदोलन खड़ा कर दूंगा, ये कथन दिया गया सुभाष चंद्र बोस, जो कि गलत है। ये कथन है किसका? तो महात्मा गांधी का। और चौथा जो दिया गया यहाँ पे, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बम फेंका गया 8 अप्रैल 1930 को, ये भी गलत है। 8 अप्रैल 1930 नहीं बल्कि 1929 को फेंका गया था। इसमें जो है भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त के द्वारा ये बम फेंका गया था। अगला क्वेश्चन है, होम रूल आंदोलन के बढ़ते प्रभाव को देखकर अंग्रेज सरकार ने तिलक पर मुकदमा चलाया था और इस मुकदमे में तिलक के वकील कौन थे? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही होगा, मोहम्मद अली जिन्ना। बाल गंगाधर तिलक ने 16 अप्रैल 1916 ईस्वी को बेलगांव, जो कि कर्नाटक में है, होम रूल लीग का गठन किए। इसके बढ़ते प्रभाव को देखते हुए तिलक पर मुकदमा चलाया गया और इस मुकदमे में तिलक की ओर से मोहम्मद अली जिन्ना ने वकीलों की टीम का नेतृत्व किया था। तो होम रूल आंदोलन की शुरुआत दो लोगों ने किया था, एक तो बाल गंगाधर तिलक ने और दूसरा एनी बेसेंट ने। अगला क्वेश्चन है, भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद तथा बटुकेश्वर दत्त ने सैंडर्स की हत्या कब की थी? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा, वर्ष 1928 में। 30 अक्टूबर 1928 को लाहौर में साइमन कमीशन के विरोध में लाला लाजपत राय ने जो है प्रदर्शन किया और जिसमें उन्हें बर्बरता से पीटा गया और बाद में उनकी मृत्यु हो गई। और 17 दिसंबर 1928 को भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद और बटुकेश्वर दत्त ने लाठी चार्ज करने वाले पुलिस अधिकारी सैंडर्स की हत्या कर दी थी। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा तथ्य सही नहीं है?
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं और भी ऑप्शन है। तो पहला जो दिया गया है कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1924 में की गई थी, बिल्कुल सही है। HRA की स्थापना कब हुई थी? तो 1924 में हुआ था। दूसरा दिया गया है HSRA यानी कि हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1927, ये गलत है। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना हुई थी 1928 में। तो यहाँ पे जो है दूसरा गलत है, पूछा गया है कौन सा तथ्य सही नहीं है, तो बी ऑप्शन आपका सही नहीं है। आगे भी देख लेते हैं कि भारत नौजवान सभा की स्थापना 1926 में की गई थी, तो ये आपका जो है बिल्कुल सही है। और अभिनव भारत की स्थापना 1904 में की गई थी, ये भी आपका सही है। अगला प्रश्न है 1916-17 में जस्टिस आंदोलन कहाँ चलाया गया था? तो ये मद्रास में चलाया गया था, बी विकल्प सही हो जाएगा। NC Mudaliar की और पी त्यागराज और TM Nair द्वारा मद्रास में जस्टिस आंदोलन 1916-17 ईस्वी में चलाया गया था। केरल में 1924 में एक वाइकोम सत्याग्रह या आंदोलन जो है चलाया गया था। ये पूछा जाता है वाइकोम आंदोलन कहाँ चलाया गया? केरल में, और कब? तो 1924 में। अगला जो क्वेश्चन है, भारत का प्रथम मजदूर संघ किसने स्थापित किया था? तो यहाँ पे सी विकल्प सही होगा, BP Wadia. Madras मजदूर संघ के नाम से 1918 ईस्वी में BP Wadia ने भारत का प्रथम मजदूर संघ स्थापित किया था। और लाला लाजपत राय ने 1920 ईस्वी में स्थापित अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे। उसके बाद MN Joshi के प्रयास से 1925 में अखिल भारतीय साम्यवादी दल की स्थापना हुई थी। तो यदि पूछा जाए किनके प्रयास से जो है अखिल भारतीय साम्य दल की स्थापना हुई, तो MN Joshi के प्रयास से। कब? तो 1925 में। यहाँ पे जो है सी विकल्प सही होगा। मजदूर संघ किसने स्थापित किया था? तो BP Wadia ने। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1920 में अवध किसान सभा का गठन कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था प्रतापगढ़ में, प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। 17 अक्टूबर 1920 को उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में अवध किसान सभा का गठन किया गया। इसमें गौरीशंकर मिश्र, माता बदल पांडे, बाबा रामचंद्र, देवनारायण पांडे, केदारनाथ और जवाहरलाल नेहरू ये सभी शामिल थे। अगला जो क्वेश्चन है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, सर्वप्रथम यह नारा सुभाष चंद्र बोस ने कहाँ दिया था? तो ये आपको पता होगा कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा किसका नारा है? तो सुभाष चंद्र बोस का। लेकिन पूछा गया ये इन्होंने कहाँ दिया था यह नारा?
तो ये दिया गया था आपका सिंगापुर में। बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। 1943 ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस सिंगापुर पहुँचे, जहाँ इन्हें आज़ाद हिंद फौज का सर्वोच्च सेनापति घोषित किया गया। इन्होंने यहीं पर जो है तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी का नारा दिए थे। अगला क्वेश्चन है, जापान से प्राप्त द्वीप जिसका नाम सुभाष चंद्र बोस ने शहीद द्वीप रखा था कहाँ है? तो यह है अंडमान में। ये विकल्प सही हो जाएगा। 1943 में जापान ने अंडमान और निकोबार द्वीप सुभाष चंद्र बोस को सौंप दिए थे, जिसका नाम इन्होंने क्रमशः शहीद और स्वराज द्वीप रखा था। एक का शहीद द्वीप और दूसरे का जो है स्वराज द्वीप नाम इन्होंने रखा था। अगला क्वेश्चन है, आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना कब की गई थी? तो ये किया गया था 1943 में। बी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ पे। 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना की, जो एक अस्थायी सरकार थी और जापान, जर्मनी और इटली ने इसे मान्यता प्रदान की। इस अस्थायी सरकार में जो सुभाष चंद्र बोस प्रधानमंत्री और युद्ध तथा विदेश मामलों के मंत्री भी थे। अगला क्वेश्चन है, 1945 ईस्वी में आज़ाद हिंद फौज के कैदियों पर सार्वजनिक मुकदमा कहाँ चलाया गया? तो ये चलाया गया था दिल्ली में। सी विकल्प सही हो जाएगा। 1945 में आज़ाद हिंद फौज के कैदियों पर दिल्ली के लाल किले में मुकदमा चलाया गया। ये क्वेश्चन पूछा गया, याद रखिएगा। और इस मुकदमे में आज़ाद हिंद फौज के सैनिकों की तरफ से भूला भाई देसाई, पंडित जवाहरलाल नेहरू, तेज बहादुर सप्रू, कैलाशनाथ काटजू और आसफ अली ने बचाव यानी कि वकालत किया था। अगला क्वेश्चन है, 1945 में दिल्ली में लाल किले में आज़ाद हिंद फौज के किस सैनिक पर मुकदमा नहीं चलाया गया था? तो यहाँ जो सही हो जाएगा ये ऑप्शन कैप्टन मोहन सिंह। 1945 में आज़ाद हिंद फौज के सैनिक गुरु बख्श सिंह, प्रेम कुमार सहगल तथा शहनवाज खान पर मुकदमा चलाया गया और मोहन सिंह इसमें शामिल नहीं थे। तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा यहाँ पे। तो दोस्तों ये था आपका भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि ये सेकेंड पार्ट था। पहला पार्ट अपलोड हो चुका है, जो लोग नहीं देखे हैं चैनल पे जाके आप देख सकते हैं। तो वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो वो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों जो है अनअकैडमी पे यूपी पुलिस एसआई के लिए फ्री टेस्ट सीरीज जो है अवेलेबल है, जो कि 20 क्वेश्चन जो है डेली कराए जाते हैं इसमें, और जो है टाइम ड्यूरेशन जो है वो 30 मिनट का है। तो ये भी आप ज्वाइन कर सकते हैं अनअकैडमी पे। Lakshya UPPSC PCS prelims के लिए टेस्ट सीरीज है, लोअर पीसीएस के लिए है, RO ARO के लिए है। बैच कोर्स है जो अनअकैडमी पे अवेलेबल है, आप देख सकते हैं यहाँ पे।
तो ऑप्शनल यदि आपका सब्जेक्ट है पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी, हिंदी या हिस्ट्री, तो आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं अनअकैडमी पे। और साथ ही जो है 75 डेज का एक क्रैश कोर्स है UPPSC Prelims GS का 2021 के लिए, जो कि 6 अगस्त से जो है ये बैच शुरू हो रहा है। जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं जुड़ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है आपको लिंक दे दिया गया है। फिर आपका CSAT के लिए अभ्यास, ये जो प्रीलिम्स CSAT prelims के लिए जो है ये कराया जा रहा है, जो कि 11 अगस्त से ये बैच शुरू हो रहा है, तो आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। समीक्षा अधिकारी RO ARO के लिए बैच जो है शुरू हो गया है, जो कि 10 अगस्त से ये कोर्स जो है आपको देखने को मिलेगा। तो जो लोग समीक्षा अधिकारी की तैयारी करना चाहते हैं आप जुड़ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और subscription लेते समय हमारा रेफरल कोड examlearner ये ज़रूर यूज कीजिएगा, जिससे आपको 10% का वहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये रेफरल कोड आप ज़रूर यूज कीजिएगा। उसके बाद सुपर कॉम्बो सब्सक्रिप्शन अभी चल रहा है अनअकैडमी पे, और अनअकैडमी को आप जो है टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे आपको मटेरियल वगैरह जो है मिलता रहेगा।